भोजपुरी सिंगर गुंजन सिंह जो कि नवादा से निर्दलीय चुनाव लड़ रहे हैं, उनके नाम पे तीन तीन गाड़ियां रजिस्टर्ड हैं। एक गाड़ी 16 लाख की है, एक और गाड़ी फोर व्हीलर 16 लाख की है और तीसरी गाड़ी 30 लाख की है। आप सोच रहे होंगे कि हम आपको क्यों बता रहे हैं, तो हम आपको इस वीडियो में यह भी बताएंगे कि विवेक ठाकुर जो भाजपा से प्रत्याशी हैं, नवादा से चुनाव लड़ रहे हैं, इन्होंने शेयर मार्केट में इतना पैसा लगाया है कि आप सोच नहीं सकते। ये श्रवण कुशवाहा जो RJD के तरफ से चुनाव लड़ रहे हैं, इन पे इतने सारे केसेस दर्ज हैं कि आप ये भी नहीं सोच सकते हैं। विनोद यादव ये भी निर्दलीय चुनाव लड़ रहे हैं नवादा से, इनको बैक से किसका समर्थन प्राप्त है और गुंजन सिंह की पूरी कहानी हम आपको बताएंगे। और ये इसलिए क्योंकि वोट देने से पहले आपका ये संवैधानिक अधिकार है कि आप जानें कि आप जिसको वोट देने जा रहे हैं उस व्यक्ति के पास कितनी संपत्ति है, उस व्यक्ति के नाम पे कितना गोल्ड है, कितना शेयर मार्केट में उसने पैसा लगाया है, उसकी पत्नी के पास कितना पैसा है, उसका जमीन कहां पे है, सब कुछ जानना आपका हक और अधिकार है। और इसी हक और अधिकार के तहत हम आपको बताने जा रहे हैं। खैर, ये भी आपको पता ही होगा कि 19 अप्रैल को चार जिलों में चुनाव होना है, औरंगाबाद, नवादा, जमुई, गया। और अभी हम आपको नवादा के प्रत्याशियों के बारे में बताने जा रहे हैं। आगे हर वीडियो में हर जिले के हर प्रत्याशियों के बारे में बिल्कुल सच आपको बताएंगे। लेकिन उससे पहले आप ये समझ लीजिए कि श्रवण कुशवाहा RJD के तरफ से चुनाव लड़ रहे हैं और विवेक ठाकुर भाजपा की तरफ से। विनोद यादव चाहते थे कि हमको RJD से टिकट मिल जाए, लेकिन RJD ने विनोद यादव को टिकट नहीं दिया, टिकट दे दिया श्रवण कुशवाहा से, तो विनोद यादव बागी बन गए और ये चुनाव लड़ने लगे। तो विनोद यादव वोट काटेंगे बहुत अच्छी तरह से श्रवण कुशवाहा का, और गुंजन सिंह वोट काट रहे हैं विवेक ठाकुर का। तो नवादा लोकसभा क्षेत्र का भी मुकाबला बड़ा दिलचस्प हो गया है, क्योंकि यहां पे दो बड़े प्रत्याशी हैं। गुंजन सिंह को भी आप हल्के में नहीं ले सकते, विनोद यादव को भी आप हल्के में नहीं ले सकते, क्योंकि RJD के दो विधायक विनोद यादव के समर्थन में हैं, जबकि RJD के उन दोनों विधायकों को चाहिए कि वो श्रवण कुशवाहा का समर्थन करें, लेकिन वो ओपन विनोद यादव के साथ मंच साझा कर रहे हैं। तो कहीं ना कहीं एक बड़ा वोट बैंक विनोद यादव की तरफ भी घुमा हुआ है। विनोद यादव को भी आप हल्के में नहीं ले सकते हैं, क्योंकि ये जो नवादा लोकसभा क्षेत्र है ये छह विधानसभा इसके अंतर्गत आते हैं और इस छह में से तीन विधानसभा क्षेत्रों में RJD के विधायक जीते हैं, एक में भाजपा का विधायक जीता है और एक में JDU का। और इन तीन RJD के विधायक जहां जीते हैं उनमें से दो विधायक तो विनोद यादव के समर्थन में पूरी तरह से हैं, एक विभा देवी विनोद यादव के समर्थन में है और एक प्रकाश वीर विनोद यादव के समर्थन में है। अब जो लोग नहीं जानते कि विभा देवी कौन है तो हम बता देते हैं कि यह राजवल्लभ की पत्नी है, यही विधायक है और राजवल्लभ वही हैं जो कि एक नाबालिग लड़की के रेप केस के मामले में जेल के अंदर हैं, तो उनकी पत्नी विधायकी जीत गई और ये विनोद यादव का समर्थन कर रही हैं। तो खैर, अब ये आपको सोचना है कि विनोद यादव कैसे प्रत्याशी निकलेंगे। अब विनोद यादव को आप साइड कर दीजिए। श्रवण कुशवाहा जो RJD के विधायक हैं, इन पे भी छह केसेज हैं। ये भी जो है बेदाग नेता नहीं है, बिल्कुल दागी नेता है। विवेक ठाकुर पे कोई केस नहीं है, गुंजन सिंह पे भी कोई केस नहीं है। अब इन लोगों के पास कितनी संपत्ति है वो भी समझिए। हमने आपको स्टार्टिंग में ही बताया कि गुंजन सिंह के नाम पे तीन गाड़ियां हैं। एक गाड़ी 16 लाख की फोर व्हीलर है, दूसरी 16 लाख की एक और फोर व्हीलर है और एक 30 लाख की फोर व्हीलर है। 25 लाख का गोल्ड है गुंजन सिंह के नाम पे, सोना वो रखा हुआ है इन्होंने तकरीबन 25 लाख का। साढ़े सैंतीस लाख का गोल्ड इनकी पत्नी के नाम पे है, साढ़े सैंतीस लाख। और जो इन्होंने घर और जमीन खरीदा है उसका करेंट मार्केट वैल्यू चार करोड़ बीस लाख है। चार करोड़ बीस लाख करेंट वैल्यू है जो भी इन्होंने घर और जमीन खरीदा है उसका। और और ये आपको भी पता है कि जो सरकारी रेट होता है उस सरकारी रेट से जो रियल वाला रेट होता है वो कहीं ज्यादा है। तो ये मार्केट का करंट वैल्यू जो मैं बता रहा हूं घर और जमीन का चार करोड़ बीस लाख, वास्तव में ये इससे कई गुना ज्यादा होगा। एक और बात, 20 लाख का एक्सिस बैंक से लोन भी लिया हुआ है गुंजन सिंह ने, 20 लाख का एक्सिस बैंक से लोन। अब आप सोच रहे होंगे कि मैंने ये इंफॉर्मेशन मैं आपको कहां से दे रहा हूं, तो सुनिए सर, ये इंफॉर्मेशन मैं आपको इसलिए दे रहा हूं क्योंकि नॉमिनेशन करते वक्त ये सारी जानकारी इन लोगों को भरनी होती है। उसी एफिडेविट का ये जानकारी है जिसमें इन लोगों ने एक एक चीज भरा हुआ है। सिर्फ गुंजन सिंह नहीं, जितने सारे प्रत्याशी हैं सभी प्रत्याशियों ने भरा हुआ है। अगर आप हमसे पूछें तो हम आपको यह भी बता सकते हैं कि जो 16 लाख की इनकी गाड़ी है वो गाड़ी का नंबर क्या है, इस गाड़ी का क्या नंबर है, कौन सी गाड़ी है, 25 लाख के गोल्ड में क्या क्या है, सब कुछ, कहां पे इन्होंने घर लिया है, कहां पे जमीन लिया है, एक एक जानकारी हम आपको बता सकते हैं। लेकिन वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी तो शॉर्ट में ही हमें खत्म करना है। अब हम आते हैं विवेक ठाकुर पे। विवेक ठाकुर जो भाजपा की तरफ से प्रत्याशी हैं, आ, इनके हाथ में अस्सी हजार का कैश है और पत्नी के नाम पे पचास हजार का कैश, मतलब इन हैंड। बाकी अब देखिए शेयर मार्केट में इन्होंने कितना पैसा लगाया है। अडानी के शेयर मार्केट में, भारत इलेक्ट्रॉन पे, एचडीएफसी बैंक में, एनएचपीसी पे, एनएमएससी में, एसबीआई में इन्होंने एक लाख तिरासी हजार आठ सौ उनतीस रुपए शेयर मार्केट में लगाया है। इतने सारे शेयर खरीदे हैं एक लाख तिरासी हजार का। एक, एक है केमोनिक्स इंडिया प्राइवेट लिमिटेड, इसमें 20 लाख का इन्होंने शेयर खरीदा हुआ है, अकेले 20 लाख, मतलब इतने सारे मिला के सिर्फ एक लाख तिरासी हजार का, और केमोनिक्स इंडिया प्राइवेट लिमिटेड में 20 लाख का शेयर खरीदा है विवेक ठाकुर ने।
आ, इसके अलावे जो इनकी पत्नी है उन्होंने एलआईसी में, आईसीएस में, एसजीबी में और हिंदुस्तान यूनिलीवर में तीन लाख चौसठ हजार तीन सौ चौरासी रुपया का शेयर इनकी पत्नी ने भी खरीदा है। तो जिन लाखों रुपए के लिए आप संघर्ष करते हैं वो लाखों रुपए का तो इन लोगों ने शेयर ही खरीद के रखा हुआ है। बाकी अभी आगे देखिए, अलग-अलग बीमा कंपनी में हम लोग अपना पैसा जमा करते हैं तो उसमें अलग-अलग ये कई सारे बीमा कंपनी का मिला के है दस लाख चौरासी हजार, दस लाख चौरालीस हजार तीन सौ चौरासी रुपया विवेक ठाकुर ने कई सारी बीमा कंपनियों में अपना पैसा जमा किया हुआ है। और इनकी पत्नी ने चौदह लाख इकतीस हजार इकतालीस रुपया अलग-अलग बीमा कंपनियों में पैसा जमा किया है। और अभी आगे का इंफॉर्मेशन देख के आपका माथा चकराने वाला है। अभी आगे और देखिए, इतने, इतना कम पैसा इन लोगों के पास नहीं है, अभी और पैसा है वो भी देखिए। एक फॉर्च्यूनर है, शानदार फॉर्च्यूनर से चलते हैं विवेक ठाकुर जी, जो कि उनके नाम पे है। वो फॉर्च्यूनर की कीमत अड़तीस लाख चौहत्तर हजार आठ सौ छियालीस रुपया है। देखिए फॉर्च्यूनर अड़तीस लाख चौहत्तर हजार आठ सौ छियालीस रुपया। उनकी पत्नी जो है एक क्रेटा उनके नाम पे है जिसका कीमत तेरह लाख इकतीस हजार रुपया है, तेरह लाख इकतीस हजार इकतालीस रुपया। ठीक है, इसके अलावे इनके घर में आठ लाख का गोल्ड रखा हुआ है, आठ लाख का सोना विवेक ठाकुर के नाम पे है और छब्बीस लाख का सोना, छब्बीस लाख अठहत्तर हजार का सोना उनकी पत्नी के नाम पे है, छब्बीस लाख अठहत्तर हजार। तीन लाख का डायमंड यानी तीन लाख का हीरा इनकी पत्नी, विवेक ठाकुर की पत्नी तीन लाख का एक हीरा पहनती है, अंगूठी है वो रिंग तीन लाख का, वो इनके पास है। छियासी हजार दो सौ बीस रुपया का एक सिल्वर भी है, मतलब, मतलब गहना है, कहने का मतलब गोल्ड ऐसा नहीं सोने का बिस्किट बना के रखा हुआ है, मतलब ऑन पेपर ये चीजें मैं आपको बता रहा हूं। और आपको भी पता है कि ऑफ कैमरा या ऑफ कैमरा जैसे बहुत सारी चीजें होती हैं, वैसे ही ऑफ पेपर बहुत सारी चीजें होती हैं। तो ये ऑन पेपर मैं आपको दिखा रहा हूं। अगर आप टोटल इसको जोड़ दीजिएगा कि कैश, गोल्ड और इन्वेस्टमेंट, तो बानवे लाख का कैश, गोल्ड और इन्वेस्टमेंट विवेक ठाकुर जी का है और उनकी पत्नी का जो है वो उनहत्तर लाख, सिक्सटी नाइन लाख का है। इनके बेटा के पास भी पैंतीस लाख का वो मतलब ये सारा गोल्ड कैश है और दूसरे बेटा के पास बीस लाख का है ऑन पेपर। अब आइए मकान पे, तो मकान और जमीन दोनों को अगर मर्ज कर दिया जाए कि जितने मकान हैं जो इन लोगों ने जमीन खरीदा है अपने नाम पे ऑन पेपर, तो एक करोड़ बानवे लाख इकहत्तर हजार एक सौ दस रुपया विवेक ठाकुर के नाम पे करेंट वैल्यूएशन है, करेंट कीमत है उसकी एक करोड़ बानवे लाख इकहत्तर हजार एक सौ दस रुपया।
बाकी आप रियल में जाइएगा तो ये एक करोड़ कब बढ़ के दस करोड़ में तब्दील हो जाएगा आपको पता भी नहीं चलेगा। इनकी पत्नी के नाम पे बानवे लाख पच्चीस हजार एक सौ दस रुपया का इनके नाम पे भी मकीन, मकान और कहीं कहीं जमीन है। और ऐसा नहीं है कि इन लोगों ने सिर्फ सब कुछ जो है खरीदा है, बहुत सारे लोन भी होते हैं और लोन कुछ ज्यादा ही होता है। तो अब हम आपको लोन दिखाते हैं। एसबीआई बैंक से होम लोन लिया है इन्होंने तैंतीस लाख पचास हजार पांच सौ उनचास रुपया का, तैंतीस लाख पचास हजार पांच सौ उनचास रुपया का होम लोन है। और कार लोन है उन्नीस लाख अड़सठ हजार चार सौ पैंसठ रुपया का। मतलब जो इन्होंने ये फॉर्चूनर खरीदा है ना अड़तीस लाख का, तो उन्नीस लाख इन्होंने डाउन पेमेंट किया होगा और उन्नीस लाख का ये जो है। इनके एक दोस्त हैं अभय कुमार शर्मा, उस दोस्त से इन्होंने लोन लिया है सत्रह लाख पचहत्तर हजार का सर, इंटरेस्ट फ्री लोन है वो। मतलब इनके दोस्त ने ऐसे ही सत्रह लाख रुपया ऐसे ही दे दिया है कि जब आपके पास सत्रह लाख होगा हमको दे दीजिएगा, कोई हम इंटरेस्ट आपसे नहीं लेंगे। हम और आप किसी से मांग दे दो हजार रुपया तो नहीं मिलेगा, इन लोगों को सत्रह लाख बीस बीस लाख रुपया मिल जाता है। इनकी पत्नी के नाम पे यहां पे देखिए तैंतीस लाख पचास हजार पांच सौ उनचास रुपया का लोन इनकी पत्नी के भी नाम पे है और इस लोन में होम लोन शामिल है। मतलब हस्बैंड और वाइफ ने मिलके होम लोन लिया है, उसमें इन पे जो है इतना पड़ता है, मतलब तैंतीस लाख पचास हजार और इनकी पत्नी पे भी, मतलब ये सेम है, होम लोन में दोनों बराबर के हिस्सेदार हैं। बाकी विवेक ठाकुर जी की एक अच्छी बात यह है कि बहुत पढ़े लिखे व्यक्ति हैं, इन्होंने एलएलबी किया है और दिल्ली यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन किया है। यही एक ऐसे प्रत्याशी हैं जिन्होंने अच्छी खासी पढ़ाई की है। बाकी गुंजन सिंह इंटर पास आउट हैं, RJD के जो विधायक हैं वो मैट्रिक पास हैं, तो यही एलएलबी किए हुए हैं। अब हम आते हैं दूसरे प्रत्याशी पे, श्रवण कुशवाहा जो RJD के प्रत्याशी हैं। अब उनका देखिए कि उनके नाम पे कितनी संपत्ति है। पांच lakh cash in hand, दो लाख कैश इन हैंड इनकी पत्नी के नाम पे। डाक और बीमा में इन लोगों ने कितना पैसा जमा किया है, तो एक तीन लाख का एलआईसी इन्होंने खुद ही कराया है, एक और दो लाख का एलआईसी किया है, एक और पांच लाख का एलआईसी किया है, टोटल दस लाख का एलआईसी इन्होंने कराया है। अपनी पत्नी का एक पांच लाख का एलआईसी किया है, तेरह लाख का एक और एलआईसी कराया है, तेरह पांच सत्रह लाख का एलआईसी अपनी पत्नी के नाम पे। इनके दो बेटे हैं, तो पहले बेटे के नाम पे सात लाख का एलआईसी और एक और दस लाख का एलआईसी, सत्रह लाख का एलआईसी एक बेटे के नाम पे और दूसरे बेटे के नाम पे नौ लाख और ग्यारह लाख, बीस लाख का एलआईसी दूसरे बेटे के नाम पे। भाई एलआईसी इतना करा दिया है जितना आप जीवन भर में पैसा नहीं कमा पाइएगा, और ये भी ऑन पेपर, ऑफ पेपर तो छोड़ दीजिए। गाड़ी के बहुत शौकीन है श्रवण कुशवाहा जी। वैसे भी जो राजद के नेता होते हैं गाड़ियों के शौकीन होते हैं, मतलब थोड़ा सा दिखाना होता है उनको ज्यादा। देखिए चौंतीस लाख की एक, चौंतीस लाख अड़सठ हजार छह सौ तेरह रुपए की एक फोर व्हीलर है, एक और फोर व्हीलर है नौ लाख की, एक और फोर व्हीलर है नौ लाख की, और एक और फोर व्हीलर है छत्तीस लाख की। अब आप जोड़ लीजिए चौंतीस लाख, छत्तीस लाख, नौ लाख, नौ लाख, और फिर इनकी पत्नी के नाम पे अट्ठारह लाख की एक फोर व्हीलर और चार लाख का एक ट्रैक्टर इनकी पत्नी के नाम पे है। हालांकि मुझे नहीं लगता इनकी पत्नी ट्रैक्टर चलाती होंगी, लेकिन बहुत पहले ट्रैक्टर बहुत पुराना होगा, इसीलिए चार लाख उसका दाम है, क्योंकि अब ट्रैक्टर का भी दाम बढ़ गया है। तो हो सकता है इन्होंने अपनी पत्नी के नाम पे खरीदा होगा, मतलब किन्हीं कारणों से लोग खरीद लेते हैं अपने नाम पर नहीं लेके अपनी पत्नी के नाम पे। तो चार लाख का ट्रैक्टर एक इनकी पत्नी के नाम पे है। इक्कीस लाख का सोना, व्हाइट सोना, व्हाइट सोना कहने का मतलब है जिसे ऑन पेपर दिखाया जा सके, वो गोल्ड जो है इनके नाम पे है, श्रवण कुशवाहा के नाम पे, और 35 लाख का गोल्ड इनकी पत्नी के नाम पे है। जमीन और मकान की बात करिएगा तो एक एक करोड़ का करंट वैल्यूएशन वाला जमीन श्रवण कुशवाहा के नाम पे है और इनकी पत्नी के नाम पे भी एक करोड़ का, एक करोड़ का है। एक करोड़ दस करोड़ में कब बदल जाएगा, हमने पहले ही बताया कि इसकी कोई ठीक नहीं है, क्योंकि जो सरकारी दाम होता है उससे कहीं ज्यादा पे जमीनें बिकती या खरीदी जाती हैं। अब इधर देखिए, बैंक का लोन बहुत ज्यादा है इन पे, तो हमें लगता है कि सबसे ज्यादा गरीब यही है, मतलब पांच पांच गाड़ी पे घूम रहे हैं, लेकिन बैंक का लोन देखिए कितना है, एक करोड़ बानवे लाख का बैंक का लोन है इन पे, एक करोड़ बानवे लाख, और इनकी पत्नी के नाम पे भी बावन लाख का लोन है। ये चीज है, लोन देखिए बावन लाख और एक करोड़ बानवे लाख, ये बहुत बड़ा अमाउंट होता है हमें लगता है। टोटल छह केस है, मतलब बहुत दागी नेता है, छह केस, केस इन पे हैं। उसमें मारपीट का केस है, चुनाव आचार संहिता उल्लंघन करने का केस है, खनन विभाग में राजस्व जमा न करने का दो दो केस है, चुनाव आचार संहिता मारपीट का दो केस है, हर केस दो दो केस है, दो दो बार इन्होंने गलती करी है, तो ये केस है। पर अच्छी बात यह है कि रेप का केस इन पे नहीं है, मर्डर करने का केस नहीं है, मारपीट का ही केस है, राजस्व जमा न करने का केस है और चुनाव आचार संहिता वाला केस है। तो ये तीन प्रत्याशियों के बारे में हमने बताया है और तीन प्रत्याशियों तक ही बहुत है, क्योंकि हमें लगता है गुंजन सिंह लड़ाई में है, उनका बताना जरूरी था, हमने बता दिया। आ, ये श्रवण कुशवाहा लड़ाई में है और विवेक ठाकुर लड़ाई में है। दूसरे विवेक यादव जी वैसे कोई लड़ाई में है नहीं, पर वोट वो जरूर काट रहे हैं, तो उनके बारे में रहने देते हैं। ये तीन नेताओं के बारे में हमने बता दिया। अगली वीडियो में हम नेक्स्ट जिले के नेताओं की पूरी हकीकत लेके आएंगे। ऐसे ही देखने के लिए धन्यवाद। आप देख रहे थे पब्लिक Platform, मेरा नाम कुमार अभिनव है।